Menstrual cycle in human. First the contents, menstrual cycle, follicular stage or follicular phase, ovulation, luteal phase and the menstruation. Student सबसे पहले हम थोड़ा सा देखते हैं कि what is menstrual cycle. Menstrual cycle से पहले अगर हम ब्रॉडली देखें तो बेसिकली जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स हैं उनमें female can reproduce young one at certain time. एक ख़ास टाइम के ऊपर जो होता है वो रिप्रोडक्शन कर सकती है, अपने यंग वन जो है प्रोड्यूस करने की एबिलिटी होती है उसमें। बहुत सारे एनिमल्स हैं जिसमें साल में सिर्फ एक ही दफ़ा वो रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। बहुत सारे बर्ड्स हैं या बाकी जो रेप्टाइल्स वगैरह हैं वो साल में सिर्फ एक दफ़ा अपने यंग वन रिप्रोड्यूस करते हैं। इस तरह से कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जैसे रैबिट्स वगैरह जो हर टू थ्री मंथ्स के बाद रिप्रोड्यूस कर सकती है फीमेल। जो प्राइमेट्स हैं, प्राइमेट्स जिसके अंदर इंपॉर्टेंट ह्यूमन है, एप्स हैं, ये वो एनिमल्स हैं जिसमें जो फीमेल है वो आमतौर पर that is ready for reproduction during each month. Her month वो क्या सकती है रिप्रोडक्शन के लिए रिप्रोड्यूस कर सकती है, एबिलिटी रखती है, फॉर the fertilisation ability उसके अंदर मौजूद होती है। तो यानी हम कह सकते हैं कि every month the egg is matured, तो हर मंथ जो एग मैच्योर होता है फर्टिलाइजेशन के बाद यंग वन प्रोड्यूस हो सकता है। फीमेल के अंदर ये जो साइक्लिक है, एवरी मंथ जो है वो एग प्रोड्यूस होता है, तो उसके अंदर ओवरी के अंदर ख़ास किस्म की चेंजेस आती हैं। ओवरी के साथ साथ जहाँ एम्ब्रियो ने इम्प्लांट करना था यूट्रस, उसके अंदर भी ख़ास किस्म की चेंजेस आती हैं। तो ओवरी और यूट्रस के अंदर ये एवरी मंथ जो चेंजेस हैं उनको हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं। तो बेसिकली मेंस्ट्रुअल साइकिल पर क्या हुआ, it is the cyclic changes, these are the periodic changes, क्या साइक्लिक कह लें या पीरियोडिक कह लें, periodic changes in the reproductive tract, यानी that is ovary and the uterus of the female during each month. Her month जो उसके अंदर रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर चेंजेस जो हैं that is the menstrual cycle है। मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट कब होता है फीमेल में? It start right from puberty. Puberty यानी बलूगत के साथ ही स्टार्ट होता है। It remains up to 45 to 55 years. तो 45 या 55 ईयर्स तक जो फीमेल है वो रिप्रोड्यूस कर सकती है, यानी उसके अंदर एग जो है वो प्रोड्यूस होता है, मैच्योर होता है। उसके बाद उसके अंदर एग प्रोडक्शन का या एग जो एग के जो मैच्योर होने का प्रोसेस है वो स्टॉप हो जाता है। इसका मतलब है कि 45 या 55 के बाद जो यंग फी, जो फीमेल होगी that will not be able to reproduce. अब हम बात करते हैं जब हम ये कह रहे हैं कि एवरी मंथ एक साइक्लिक या पीरियोडिक चेंजेस हैं एग प्रोडक्शन की, तो ये जो पीरियोडिक चेंजेस एग प्रोडक्शन और एग की इम्प्लांटेशन के लिए जो हैं उनको हम आमतौर पर फोर फेजेस में डिवाइड करते हैं। The first one is the follicular stage. Follicular phase या स्टेज वो है जिसके दौरान जो एग्स ओवरीज के अंदर एग्स जो हैं वो मैच्योर होना शुरू होते हैं। बेसिकली एग ओवरी के अंदर जो एग है वो एक खास स्ट्रक्चर के अंदर मुझे उसका हम फोलिकल बोलते हैं। तो फोलिकल की जो मैच्योरेशन, अगर हम इससे भी थोड़ा सा देखें, जो फीमेल की ओवरी है उसके अंदर जब उसकी फ़ीमेल की पैदाइश होती है, यानी वो जब वो ख़ुद उसकी डेवलपमेंट हो रही होती है मदर के यूट्रस के अंदर, तो अभी यानी कि वो फ़ीमेल जो है वो अपनी डेवलपमेंटल स्टेजेस के ऊपर है, अभी चार या पाँच माह उसको अपनी मदर के बॉडी के अंदर डेवलपमेंट के गुजरे हैं, तो जब उसके अंदर जो ओवरीज होंगी बेबी फीमेल के अंदर जो ओवरीज हैं उसके अंदर जो एग है या फोलिकल्स के बनने का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, और जितने उसने ज़िंदगी में एग प्रोड्यूस करने होते हैं वो उसी वक्त बन जाते हैं, या कहते हैं वो इनिशियल स्टेज के ऊपर हाल्ट हो जाते हैं एग्स का। तो आमतौर पर इसका मतलब है कि फ़ीमेल के अंदर ख़ास नंबर ऑफ़ एग्स जो है वो मौजूद होता है। अच्छा, मेल के अंदर इसमें डिफरेंस है कि मेल के अंदर जो स्पर्म्स है वो कंटिन्यूसली प्रोड्यूस होते हैं for throughout the life, जबकि फीमेल के अंदर एग की कंटिन्यूस प्रोडक्शन नहीं है, बल्कि वो लाइफ के ख़ास हिस्से में प्रोड्यूस हो रहे हैं। फीमेल जब अब जब वो चार या पाँच माह की अभी उसकी डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है मदर के पेट के अंदर, तो उसके अंदर फोलिकल्स बन जाते हैं, एग बन जाते हैं, लेकिन वो एग की फर्दर डेवलपमेंट नहीं होती unless she reach the puberty. जब वो यंग उसकी बर्थ हो जाएगी, बर्थ के बाद जब वो अपनी ज़िंदगी की प्यूबर्टी की एज तक पहुंचेगी, तो यानी बलूगत तक जब पहुंचेगी, तो फिर क्या होगा, फिर उसके जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वहाँ से फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज़ होगा, वो ओवरीज के अंदर वो जो इनिशियल फोलिकल थे उनको इफेक्ट करेगा और फिर क्या क्या उसकी डेवलपमेंट स्टार्ट कराएगा। तो ये इसका मतलब है कि फोलिकल स्टेज वो है जिसके ऊपर फोलिकल्स की डेवलपमेंट स्टार्ट होती है। फोलिकल की डेवलपमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट रोल है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का, इसके साथ ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन भी रिलीज होते हैं। फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन एक तरफ इसके दो इंपॉर्टेंट रोल है, ओवरी, ये ओवरी के अंदर फोलिकल्स की इन डेवलपमेंट स्टार्ट कराएगा, साथ ही इसके ओवरीज के अंदर से एस्ट्रोजन प्रोड्यूस होता है। एस्ट्रोजन जो है वो यूट्रस के अंदर जाकर उसकी थिकनेस करता है, यूट्रस को प्रिपेयर करता है कि जब वो एग यूट्रस में पहुंचे तो उसको क्या किया जा सके, इम्प्लांट किया जा सके। सेकेंड फेज ऑफ मेंस्ट्रुएशन जो है वो है ओव्यूलेशन का। ओव्यूलेशन बेसिकली जैसे ही ओवरी के अंदर ओली जो फोलिकल है वो मैच्योर होना शुरू हो जाएगा, ओवरी से एस्ट्रोजन प्रोड्यूस होगा। एस्ट्रोजन क्या करेगा, पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को बूस्ट करेगा। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन फिर आएगा और आकर जो फोलिकल है उसको रिलीज करवाएगा फ्रॉम ओवरी, यानी it is, तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का क्या काम होगा, ओव्यूलेशन करवाना। ओव्यूलेशन का मतलब क्या है कि फोलिकल को ओवरी से रिलीज कराना, एग को रिलीज करवाना फ्रॉम द ओवरी. अब ओवरी से जब अगर हम देखें तो जो फोलिकल से यानी कि जो ओवरी ने उसको रिलीज करवा से वो रिलीज जब होने का जो प्रोसेस दिस है ओव्यूलेशन है ये।
अब उसके बाद अगला फेज़ है, एक फोलिकल से जब एग रिलीज़ हो जाता है तो वो फिर एक और स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, that is called the corpus luteum. Corpus luteum basically ये जो फोलिकल से एग रिलीज होने के बाद फोलिकल का कॉर्पस ल्यूटियम में जो कन्वर्ट होना होगा, that is will be called as the, इसको हम क्या कहेंगे, it is the luteal phase है। कॉर्पस ल्यूटियम का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, it is involve in the production of progesterone hormone and the estrogens. Then the menstruation. अच्छा, अगर फ़र्ज़ करें कि जो एग है उसकी फर्टिलाइजेशन नहीं होती है, जब फर्टिलाइजेशन नहीं होगी तो इसका मतलब उसमें यूट्रस में इम्प्लांट नहीं होना है and it will fall out of the body. Egg जब बॉडी से बाहर फॉल आउट कर जाएगा तो जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो डिसइंटीग्रेट कर जाएगी, यानी तकरीबन 14 डेज़ के बाद वो डिसइंटीग्रेट कर जाएगी। कॉर्पस ल्यूटियम के डिसइंटीग्रेट का होने का मतलब यह है कि प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन की प्रोडक्शन बंद हो जाएगी। अब इसका इफेक्ट होगा यूट्रस के ऊपर। यूट्रस में जो नया टिश्यूज़ बने थे जिन्होंने आकर इम्प्लांट कराना था एम्ब्रियो को, now they will disintegrate और इसकी वजह से वो ब्लीडिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से ये ये मेंस्ट्रुएशन का प्रोसेस क्या हो जाएगा, इसमें स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ अगर इसमें डायग्राम में देखें तो ये बेसिकली बताया गया कि ओवरी के अंदर एग कैसे डेवलप हो रहा है। सबसे पहले ल्यूटिनाइजिंग और फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन आते हैं। ये ओवरी के अंदर जो इमेच्योर फोलिकल है उनको डेवलपमेंट स्टार्ट करवाता है, स्पेशली फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। जब फोलिकल मैच्योर हो जाता है तो फिर आ जाएगा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। ये क्या करेगा कि ये फोलिकल की ओव्यूलेशन करवाएगा, फोलिकल के अंदर से एग को रिलीज करवाएगा। देन अब रिलीज के बाद जो फोलिकल है it is converted into corpus luteum. अब जो एग है वो रिप्रोडक्टिव ट्रैक में चला जाएगा। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होती तो एग जो है ये बॉडी से रिलीज हो जाएगा। शुरू में कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्टेरोन हार्मोन और एस्ट्रोजन प्रोड्यूस करेगा। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता ये आहिस्ता आहिस्ता कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, ब्रेकडाउन शुरू हो जाएगी और उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और प्रोजेस्टेरोन की प्रोडक्शन बंद हो जाएगी। अच्छा, अब इसका इफेक्ट यूट्रस के ऊपर क्या होगा? यूट्रस वो जगह है जो कि रिप्रोडक्टिव ट्रैक का वो हिस्सा जहाँ आकर अगर फर्टिलाइजेशन होती है तो यंग वन है इम्प्लांट या एम्ब्रियो इम्प्लांट होना होता है। शुरू में यूट्रस जो है उसकी वाल इतनी थिक नहीं होती है। जैसे ही फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन ओवरी को आकर बूस्ट करता है तो ओवरी के अंदर से एस्ट्रोजन प्रोड्यूस होता है। ये एस्ट्रोजन आहिस्ता आहिस्ता जो यूट्रस की वाल है जिसको एंडोमेट्रियम भी बोलते हैं, इसको थिक करवाता है। अब जो थिक वाल जो है ये बेसिकली रेडी है एम्ब्रियो को अपने साथ अटैच करवाने के लिए। लेकिन अगर एम्ब्रियो बना ही नहीं तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि एम्ब्रियो ना बनने की सूरत में प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन की जो है वो सिक्रेशन बंद हो जाएगी, जिसकी वजह से अल्टीमेटली ये सारे का सारा जो एंडोमेट्रियम है डिस्ट्रॉय हो जाएगा और ब्लीडिंग की फॉर्म में बॉडी से बाहर निकल जाएगा।